सीरियल ये Rishta kya kehlata hai में अब abhimanyu देने वाला है अपनी ही माँ को, यानी कि manjiri को बहुत बड़ा झटका। manjiri को ऐसा झटका देगा abhimanyu कि abhinav के भी होश उड़ जाएंगे। क्या कुछ होने वाला है, चलिए हम आपको बताएंगे पूरी की पूरी खबर इस रिपोर्ट में। लेकिन अगर नहीं किया है अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को भी आप जरूर दबा दें। दोस्तों, सीरियल Yeh Rishta kya kehlata hai में abhimanyu को चल जाएगा पता कि manjiri के दिल में क्या चल रहा है। वेल, आरोही ऑलरेडी जानती है कि manjiri Akshara और abhimanyu को एक करना चाहती है और वो ये चाहती है कि अब अबीर, अक्षरा और abhimanyu एक परिवार की तरह रहे। और ये सारी की सारी बातें आरोही अक्षरा को बताना तो चाहती थी, लेकिन उसने सोचा कि मैं शादी के बाद बताऊंगी, पर यहाँ पर उससे पहले ही abhimanyu को बता देगी आरोही कि उसकी माँ के दिल में, यानी कि manjiri के दिल में क्या कुछ आ चुका है। और ऐसे में जब जाकर आरोही ये सच्चाई बताएगी abhimanyu को, क्योंकि abhimanyu को महसूस हो जाएगा कि abhinav का चेहरा उतरा हुआ है। और यहाँ पर abhimanyu पहले तो abhinav को समझाएगा कि देखो, सिर्फ तुम्हारी ही नहीं मेरी बहन भी विदा हो रही है और बेफिक्र रहो, मैं वहां पर उदयपुर में रहूंगा और मैं पूरा ध्यान रखूंगा मुस्कान का। उसका एक भाई कसौली में है तो एक उदयपुर में भी है, तो तुम्हें टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन फिर भी abhinav के उतरे हुए चेहरे को देखकर abhimanyu को शक होगा कि बात कोई और है। और ऐसे में यहाँ पर आरोही abhimanyu को सच्चाई बताने वाली है और बताने वाली है कि तुम्हारी माँ अब तुम्हारी और अक्षरा की फिर से शादी करवाना चाहती है और वो abhinav को लगातार ये चीज बोल रही है कि परफेक्ट परिवार अबीर, abhimanyu और अक्षरा हैं। और ऐसे में हैरान होकर abhimanyu एक बहुत बड़ा कदम उठाएगा। जी हाँ, शादी के बीच से abhimanyu अपनी माँ को खींच कर लेकर जाएगा और अकेले में ले जाकर अपनी माँ से बात कर कर उसको ये बोलता हुआ नजर आएगा कि माँ, अब किसी भी जिंदगी को खराब मत करो, मेरा अलग परिवार है और वहां पर abhinav जी का अलग परिवार है। मैं शर्मा जी को परेशान नहीं करना चाहता हूँ, वो एक बहुत नेक और अच्छे इंसान हैं। हाँ, अबीर मुझे बहुत प्यारा है, मैं उससे बहुत प्यार करता हूँ, मेरा बेटा है, पर किस्मत ने जो लिखा है वही होगा। आप प्लीज ये सब मत करो वरना शर्मा जी टूट जाएंगे। मैंने उनके चेहरे पर उदासी देखी है। वेल, हम आपको बता दें कि ये सारी की सारी कन्वर्सेशन abhinav भी सुन लेगा, जिसके बाद abhinav उठाएगा बहुत बड़ा कदम। वेल, दोस्तों, क्या लगता है आपको कि अब क्या करेगा abhinav? हमें कमेंट्स में आप जरूर लिखकर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।